महा महीम राश्पती जी, आदर नियोप राश्पती जी, गाउं गरीब किसान मजदूर के रड़ा समराथ भारत के प्रधान मंत्री जी, लोक्सभा के मानने अध्यक्जी और सभागार में उपस्थेत, सभी सम्मानित, भूत्पुर्व शान्सद और आमंतित, सबों को मैं सादर नमस्कार करता हूँ. मुझे ये उत्कृष्ट कैसे समझा गया? न मेरा बाप उत्कृष्ट, न मेरी मा उत्कृष्ट, न मेरे खंदान में कोई उत्कृष्ट, न मुझे किसी का अनुग्रह, न किसी का अनुकम्पा, न किसी का मेरे पीछे नाम, न मेरे पीछे कुछ, लेकिन फिर भी मुझे उतक्रिष्ट चुना गया, मैं उतक्रिश्ट चुनने वाले को हिर्जै से धनवाद देता हूँ भाई आपने ये गाउं के कीचर में से हीरे को कैसे पाचान लिया अब तक तो कितने पाउं लगे, कितने ठोकर लगे, कितने अपमान सहे लेकिन जब मैं बैठा करता था, तो मेरी पत्नी मुझे कहा करती थी ये आपको कभी उद्किर्श चांसत का पुरश्कार है, मिलेगा, कोशिस करिए तो मैं कहता था, मैं कोशिस क्या करूँगा, क्योंकि उभी राजनिती में है, बर्सों से सक्रिय रही हम संकर पारवती जी के जैसे संबाद करते रहते हैं तो मैंने कहा, चलो काली माई सोचेगी तो कर देगी मैं उनकी पूजा करता हूँ, मेरी कुल्दे भी है लेकिन जब सिल्ली गोरी के एक मजदूर मुशलमान भाई को पद्मस्तिरी की पद्मभुसन का सम्मान मिला तो उस दिन मेरे मन में ये भाई जगा कि हम मैं उत्कृरिश्टान सद्का प्रुस्कारवस ले लुगा ये अंतर मन से बोध हुआ, क्यूं? तो मैंने कहा कि भाई, यहां दिल्ली से बैठे-बैठे प्रधान मंत्री जी और ये पद्मभुसकार देने वाले जो लोग होते हैं, उनकी द्रिष्टी वहां सिल्ली गोरी के एक चाय बगान के एक गरीब निर्धन मुसल्मान के को देख लिया, चून लिया इतनी दूर से, तो मैं तो उनके पास हमेशा रहता हूँ, मुझको कैसे नहीं देखेंगे, कैसे नहीं देखेंगे, लेकिन साब मैं धन्य भागे साली हूँ कि आखिर मुझे देख लिया गया, और आज मेरे गाउं के लोग टीवी पर देख रहे होंगे, उनकी चाती कितनी फूलती हूँ, आपनी मुझे सम्मानित नहीं किया है, हिंदूस्तान के करोर, निर्धन, निर्वल, पिछडे, दलित, उपेक्षित, उफासित, फीडित, परतारित, वो गरीवनी मा जो खीचर में चलती थी, कभी जीवन में, सनलाइट और लाइबवा साब नहीं देखा, ऐसे मा के गोद से निकले हुए एक किसान के पुत्र को आपने उत्कृष शंसद बनाया, यह संसद की संभिधान सभा की देन है साब, मुझे प्रेरना मिली थी उस दिन, जे नरेंदर मोधी प्रदान मंतरी बने थे, तो बैठे थे हम घड़ में, हापस वचर्चा कर रहे थे, यह उत्किर्ष शंसद के लिए आबेदन पर रहे थे, मेरी पत्नी ने कहा आप भी आबेदन खरवाओ, किर्षी समीती के हमारे जो साथी सदस लोग थे, उन्होंने कहा कि हम लोग आपको एस्पांसर करेंगे, तो हमने कहा कर दो भाई, लेकिन मुझे हुआ कि मुझे जरूर उत्किरिष्ट माना जाएगा, जो कि जब एक गरीब नी मजदूरी नी साधारन मा के कोक से जन्मा हुआ, एक गरीब फुट पास पर सुने वाला, चाय बेचने वाला, भारत का प्रधान मंत्री बना है, तो ये उत्किरिष्टान सत्का पुरुष्कार कोई उससे बरा है, मुझे क्यूं नहीं मिल सकता है, ये जो हमारे अंदर भाव जगते हैं, प्रेड़ना ये लोक तंद्र की देन है, वाहराजना जी बैठे हैं, जब ये अध्यक्ष थे उत्तर प्रदेश के, तो मैं उनके साथ कार्ज कर्म में ले जाते थे मुझे घुमाने के लिए, एक बार दुर घटना हुई, उसमें गारी में आग लग गई, हम दोनों तो जल के मरी जाते, भगवान को बचाना था, इ आज मुझको उत्कृरिस अंसद कैसे पुरुषकार मिलता अगर मर गए होते जल के गारी में, ये इस्वर की कृपा थी, मैं आप लोगों से ज्यादा नहीं कहूंगा, इतना ही कहूंगा, कि मुझे विश्वास है इस अंसद में, विश्वास है मुझे संभिधान में, और इस देश की करोरों निर्धन निर्बल पिछडे दलित उपिक्षीत उपासित परतारित उस गरीब मजदूरों के विश्वास पर, और मुझे विश्वास है उस डाक्टर लोहिया की बानी पर, जिन्होंने मुझे कहा था हुकुम चंद, तुम अटूट निष्था के साथ म मेरी बात को मान के आगे बढ़ते जाओ, एक नएक दिन आएगा जब हिंदुस्तान में किसी गरीब निर्धन निर्भल, मा के कोक से जन्मा हुगा आती पिछडा का वेटा भारत का प्रधान मंत्री बन सकता है। मेरी बिदमना देखे कि मैं संका स्विंग से भग था, रोज दोनों साम सखा जाता था, और कालेज में समाजबादी जूबजन सभा में मंचपर से में डाक्टर लुया का जंडा लेके चलता था, आन्ना मुझे समाजबादी पूछते थे कि संका स्वंग सभग हो, कैसे यह यहां आते हो, आनव संका स्वंग से भग कोई पूछता था, कि आप समाजबादी पाती में जाते हो, यहां क्यों आते हो, दोनों में कोई नहीं पूछते थे, अजादी के साथ मैं काम खिया, मैं प्रार्थना करूंगा, धन्यबाद दूंगा कि मेरे उपर, डाक्टर लोहिया और चोधरी चरन सिंग्जी हैं, और कर्पुरी ठाकुर विहार के थे, निर्धन, निर्बल, मजदूर, बासी भात खाने वाला नाई का बेटा, वो मेरे साथी और विहार के नेता थे, उनके साथ साथ मुझे पंडित दिन द्याल उपादिया के भी जीवन का मेरे उपर बहुत असर पड़ा, मैं उनकी गरीवी में, राते विए उन्हें ने जो देश को एक प्रकास दिया था, रोशनी दी थी, हिंदूस्तान के अंदर, उन्होंने एक जमात खरा की थी, उसके आसे लिए मैं उनको, उनका मेरे उपर असर है, लोगों को यह आश्चर लगता है कि मैं, all इन one कैसे बन गया, मैं सुलं से बगी बन गया, समाज भादी भी बन गया, लोह्या बादी भी भी बन गया, कर्गुरी टैपर के साथ भी, और दिन द्याल जी का भी गीत गाता समता समाज इसलिए मैंने उसको अपने जीवन में अंगिकार किया है कि सब की घीत मैं गाता हूं भारत की घीत सुनाता हूं मैं गाउं से रहने बाला हूं मैं गाउं की घीत सुनाता हूं मैं किसान का बेटा हूं किसान का गीत सुनाता हूं आप सबों को धन्यवाद बहुत ब मुझे उत्क्रिष्ट सांसद मनाया जम नाम सुनता हूं उत्क्रिष्ट तो मुझे लगता है कितना बड़ा हो गया मैं शाइज लगता है कि गीता में भगवान कृष्णी जो विराथ लुग दिखाया था साइद उत्क्रिष्टा परदान की आपने 77 से आया 42 बरस तक के में रहने के बाद अंति में आपने ऊत्क्रिष्ट ताका पुरस्कार दे करके जो विदाई समाहरों में मुझे समानित किया है इसके लिए मेरा समाज मेरे छित्र के मधवनी के गाउं के गरीव किसान सभी आपके लिए अनुग्रीत रहेंगे साहाब सभी आपके लिए बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, श्री हुक्मदेव नारायन यादव,